नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel Job Alert Guru में। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो खासकर उन सभी भाई लोगों के लिए जिनके पास राशन कार्ड है। जहाँ साथियों, अगर आपका राशन कार्ड बना हुआ है तो आपके लिए वीडियो देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपके राशन कार्ड में आधार नंबर किस तरह से जोड़ सकते हैं, यानी कि राशन कार्ड से आधार लिंक कैसे होता है, ये हम आपको प्रूफ के साथ लाइव दिखाएंगे। साथ ही दोस्तों, ऐसे ही हर दिन आपके काम आने वाले और वीडियोस देखने के लिए, योजनाओं से संबंधित वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन select करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर सपोर्ट करें, अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, गूगल पर शेयर करें। साथ ही दोस्तों, अगर आपके राशन कार्ड में आधार जुड़ा हुआ नहीं है तो आपको अगले महीने से राशन मिलना बंद हो सकता है। जी हाँ साथियों, आपके राशन कार्ड से आधार लिंक होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि पूरे भारत देश में एक देश एक कार्ड योजना लागू हो गई है और इस योजना के लागू होते ही आपके आधार कार्ड को राशन कार्ड से लिंक करना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि आप राशन कार्ड से पूरे भारत में अगर आपको राशन मिलता है तो कहीं से भी किसी भी उचित मूल्य की दुकान से राशन ले सकते हैं। और इसी के चलते आधार कार्ड राशन से जुड़ा हुआ बहुत ही महत्वपूर्ण है, जरूरी है। हम आपको बताएंगे कि आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके राशन कार्ड में आधार लिंक है या नहीं है, ताकि आपको नियमित रूप से राशन मिल सके। आपको बताया जाएगा कि आप किस तरह से राशन कार्ड को अपने आधार से लिंक कर सकते हैं। राशन कार्ड को आधार से लिंक करने के लिए सबसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हम आपको बता देते हैं। जन आधार कार्ड आपके पास बना हुआ होना चाहिए। साथ ही दो नंबर है, आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। परिवार में जितने भी सदस्य हैं राशन कार्ड में, उन सभी के आधार से लिंक हम आपको बताएंगे कैसे करना है। उससे पहले आपका जन आधार कार्ड बना होना चाहिए, राशन कार्ड आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर और बैंक पासबुक की कॉपी यहाँ पर आपको अपलोड करनी होती है। इसमें से तीन डॉक्यूमेंट्स अनिवार्य है, जन आधार कार्ड, आधार कार्ड और राशन कार्ड। यानी कि आपका जन आधार कार्ड बना होना चाहिए और जन आधार कार्ड में आपके आधार नंबर जुड़े होने और प्रत्येक सदस्य के आगे राशन कार्ड नंबर भी लिंक होना चाहिए। ये हम आपको इसी वीडियो में बताने वाले हैं कि आप कैसे और कहां से ये एडिटिंग करवा सकते हैं, अपने राशन कार्ड में आधार नंबर है वो जुड़वा सकते हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको प्रक्रिया बता देते हैं इस, इस पूरे प्रकरण की कि आप अपने राशन कार्ड में आधार नंबर कैसे जोड़ सकते हैं। आपको बता दें कि पहले सीडिंग की प्रक्रिया होती थी और पुनः विभाग द्वारा शुरू किया गया ये राशन कार्ड में आधार लिंक करना, लेकिन अब सीडिंग करने की प्रक्रिया को पहले से भिन्न कर दिया गया है, यानी कि अब सीडिंग नहीं होगा। अब यदि आप किसी आवेदक के राशन कार्ड में आधार नंबर जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, वो आपको करने होते हैं। जैसे ई मित्र वाले हैं उन सभी के लिए जरूरी है। सर्वप्रथम utility में जन आधार की सर्विस लेकर जन आधार के पोर्टल पर जाना होता है। उसके बाद में दो नंबर है, इसके पश्चात जन आधार enrollment editing के editing के ऑप्शन में जाकर आवेदक का जन आधार या फिर रिसिप्ट नंबर डालना होता है, यानी कि आपके जन आधार कार्ड को एडिट किया जाएगा। उसके बाद में ई-केवाईसी की प्रक्रिया के पश्चात मुखिया के राशन कार्ड नंबर उसके जन आधार कार्ड में अपडेट करना होगा, यानी कि पहले से जो राशन कार्ड नंबर नहीं लगा हुआ तो वहां पर नए राशन कार्ड है या फिर जो पुराने वाला राशन कार्ड है, आपका राशन कार्ड है, वही नंबर यहाँ पर लगाने होते हैं। चार नंबर है, इसी प्रकार परिवार के सभी सदस्यों को select कर सभी के आधार नंबर, राशन कार्ड नंबर या मोबाइल नंबर अपडेट करना होगा। राशन कार्ड नंबर डालने के पश्चात सभी परिवार के सदस्यों के नाम दिखाई देंगे जो उस राशन कार्ड में जुड़े हैं। आप संबंधित व्यक्ति को select कर सबमिट कर देना, तभी सीडिंग पूर्ण मानी जाएगी। साथियों, पहले क्या होता था कि जो जन आधार कार्ड हो या फिर भामाशाह कार्ड हो, उसमें जो मुखिया है भामाशाह कार्ड या फिर जन आधार कार्ड का, उसी में ही राशन कार्ड के नंबर का ऑप्शन था। दूसरे जितने भी मेंबर थे उन सभी में राशन कार्ड नंबर ऐड करने का ऑप्शन नहीं था, यानी कि सीडिंग का ऑप्शन नहीं था। अभी राज्य सरकार ने क्या किया है कि प्रत्येक सदस्य के नाम के आगे राशन कार्ड संख्या डालनी अनिवार्य कर दी गई है। वहां पर राशन कार्ड संख्या डालना ऑप्शन आ गया है, वहां पर आपको राशन कार्ड नंबर लगाना है, उसके बाद में मेंबर select कर लेना है, उसके बाद में राशन कार्ड को पीडीएफ में स्कैन करके अपलोड करना होता है, वो भी दस एमबी से कम। हम आपको लाइव प्रूफ के साथ में दिखाएंगे कि आप किस तरह से अपने राशन कार्ड में आधार नंबर जोड़ सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, ये जन आधार कार्ड ओपन हुआ है। यहाँ पर अगर किसी सदस्य के आधार नंबर ऐड नहीं है और अगर वो ऐड करना चाहता है तो यहाँ से ऐड करना होता है। उसके बाद में ऐसे ही आप यहाँ पर देखेंगे तो राशन कार्ड संख्या का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल गया। तो सबसे पहले राशन कार्ड ऐड करने से पहले आपको अपने राशन कार्ड को स्कैन करना होता है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, राशन कार्ड को दोनों साइड से स्कैन करना है और एक आपको ए फोर साइज का पेज है वो बना लेना है, उसे पीडीएफ में सेव करना होता है ताकि पीडीएफ में अपलोड हो जाए। तो इस तरह से अगर आपके आधार कार्ड नंबर भी ऐड नहीं है तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर लगाना है, आधार को दोनों साइड से स्कैन करना है और पीडीएफ यहाँ पर बनाना है और अपलोड कर देना है। इस तरह से आपके जन आधार कार्ड में है वो आधार नंबर भी अपडेट हो जाएंगे, आधार नंबर भी जुड़ जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको कैटेगरी select कर लेना है, जो भी आपकी OBC, SC, ST, general, EWS जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर आपको select कर लेनी होती है। उस कैटेगरी में आपकी जाति का चयन करें, यहाँ से आपको अपनी कास्ट का select कर लेना है, यानी कि आपकी जाति है वो क्या है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं इस तरह से आपको जाति है वो select कर लेना है। जाति select करने के बाद में यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलता है राशन कार्ड का। यहाँ पर प्रत्येक सदस्य के यहाँ पर मिलेगा ऑप्शन राशन कार्ड का और प्रत्येक सदस्य के आपको राशन कार्ड नंबर अपडेट करना होता है, तभी आपका राशन कार्ड से आधार लिंक होगा। तो साथियों अब हम आपको बताने वाले हैं कि आप राशन कार्ड नंबर किस तरह से प्रत्येक सदस्य में ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने राशन कार्ड को स्कैन कर लिया दोनों साइड से। उसके बाद में हमें ए फोर पेज लेना है, उस पर दोनों को यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ऊपर वाला पहले चिपका देना है और नीचे वाला बाद में चिपका देना है। तो इस तरह से आपको एक पेज में दोनों साइडों को पेस्ट कर एक पेज बनाना है पीडीएफ में, और पीडीएफ की साइज है वो दस एमबी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और ये प्रत्येक सदस्य में यही राशन कार्ड स्कैन किया हुआ अपलोड करना है पीडीएफ फाइल में। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से अगर आप चाहें तो यहाँ से एडोब से भी एडिट कर यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास दूसरा कोई सॉफ्टवेयर है तो उससे भी आप यहाँ से क्रॉप करके यहाँ पर एक पीडीएफ फाइल बनाकर यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको ऊपर का जो फ्रंट पेज है वो सबसे पहले पेस्ट कर देना है, उसके बाद में यहाँ पर बैक साइड का है तो उसको यहाँ पर फ्रंट के नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो इस तरह से आपको एक फाइल बनानी है पीडीएफ।
ताकि क्या हो कि डबल फ़ाइल नहीं हो, यहाँ पर एक ही फ़ाइल आप अपलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से सबसे पहले आपको एक जेपीजी की तरह यहाँ पर एक फ़ाइल बना लेनी है और उसके बाद में इस फ़ाइल को हम सेव करेंगे पीडीएफ में। जेपीजी में अगर आप सेव करेंगे तो अपलोड नहीं होगी, केवल यहाँ पर है वो पीडीएफ में ही सेव करनी है, पीडीएफ फ़ाइल ही अपलोड होगी और वो भी दस एमबी से कम। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर राशन कार्ड संख्या लगाना है। जो भी आपके राशन कार्ड चाहे बीपीएल एपीएल कुछ भी हो, यहाँ पर राशन कार्ड नंबर लगाने के बाद में यहाँ पर आपको सदस्य select कर लेना है। यानी कि जो ये मेंबर है आधार कार्ड या फिर भामाशाह कार्ड में, उस मेंबर को select कर लिया। उसके बाद में चूज फ़ाइल पर यहाँ पर आपको राशन कार्ड जो अभी स्कैन किया था उसे अपलोड करना होगा पीडीएफ में। तो यहाँ से आपको राशन कार्ड है वो select कर लेना है और उसके बाद में ओपन कर देना है और अपलोड फ़ाइल पर क्लिक कर देना है। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, अपलोड पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। तो साथियों, राज्य में नया जो सीडिंग का ऑप्शन आया है राशन कार्ड में आधार नंबर जोड़ने का, वो ये तरीका है। यहाँ पर आपको राशन कार्ड नंबर टाइप करना है, उसके बाद में सदस्य को select कर लेना है। जो भी सदस्य है उसको select किया, उसके बाद में यहाँ पर आपको चूज फ़ाइल पर क्लिक कर यहाँ से आपको पीडीएफ select कर लेना है अपने राशन कार्ड की और अपलोड पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको अपडेट पर क्लिक कर देना होता है। उसके बाद में आपके जो बाकी जितने भी सदस्य हैं उन सभी को इस तरह से आपके राशन कार्ड संख्या है वो प्रत्येक सदस्य में ऐड करनी होती है। तो जैसे दोस्तों आप सभी सदस्य में इस तरह से राशन कार्ड संख्या है वो ऐड कर देंगे तो आपका राशन कार्ड से ऑटोमेटिक यहाँ से जन आधार कार्ड से आधार लिंक हो जाएगा। यानी कि आजकल जो पीओएस मशीन के माध्यम से आपको राशन दिया जाता है वो ज़्यादातर जो डिटेल उठाते हैं वो जन आधार कार्ड से ही उठाते हैं। और अगर आपके जन आधार कार्ड में राशन कार्ड संख्या ऐड है और उसमें आपके आधार नंबर ऐड है तो ऑटोमेटिक यहाँ से है वो सीडिंग हो जाएगा। और दोस्तों एडिटिंग के समय आप अपने मोबाइल नंबर और अपने बैंक पासबुक, अन्य आपकी जो भी डिटेल है, श्रमिक कार्ड हो या फिर नरेगा कार्ड हो, वो भी नंबर यहाँ पर आप ऐड करवा सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर जितने भी PAN card, ration card, driving licence, अगर आपका गैस का कनेक्शन है तो गैस से संबंधित यहाँ पर कनेक्शन से संबंधित जो भी डायरी अपलोड करनी होती है, और इस तरह से आपको एक एक सदस्य कर यहाँ पर एडिट करना होता है और अपने राशन कार्ड को अपलोड करना होता है। पीडीएफ में राशन कार्ड नंबर टाइप करना होता है और राशन कार्ड में जो भी सदस्य है उसको select कर लेना है और यहाँ से आपको पीडीएफ फाइल है वो select कर लेनी होती है। तो इस तरह से आपको प्रत्येक सदस्य के आगे जो राशन कार्ड संख्या है वो ऐड करनी होती है और वो आपका राशन कार्ड स्कैन किया हुआ है उसे आपको पीडीएफ में अपलोड करना होता है। उसके बाद में अपडेट पर क्लिक कर देना होता है। तो चाहे जन आधार कार्ड में जितने भी सदस्य हैं उन सभी को इस तरह से आपको अपडेट करना होता है। और दोस्तों ये आप करवा सकते हैं अपने नज़दीकी ई मित्र है, वहां पर जाकर इस तरह से एडिटिंग करवा सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका है। अब दोस्तों जिनका राशन कार्ड एक है उसमें पांच सदस्य हैं और मान लीजिए जन आधार कार्ड उन्होंने दो बनवा लिए तो राशन कार्ड यही रहेगा। दोनों जन आधार कार्ड में राशन संख्या है जो आपके नाम है वही राशन संख्या लगानी है और वही राशन कार्ड अपलोड करना है।
आपके जन आधार कार्ड दो हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका अगर राशन कार्ड एक है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके राशन कार्ड दो हैं और अगर आपका जन आधार कार्ड एक है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको राशन कार्ड संख्या यहाँ पर ऐड करना जरूरी है जन आधार कार्ड में, तभी आपका राशन कार्ड से आधार लिंक होगा। तो ये पूरी प्रक्रिया हमने आपको लाइव प्रूफ के साथ में दिखाई है कि आप अपने राशन कार्ड में आधार नंबर कैसे जोड़ सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है और आपको जन आधार कार्ड चाहिए, एक आधार कार्ड चाहिए, अपने मोबाइल नंबर चाहिए और राशन कार्ड चाहिए। और ये सभी प्रमाण पत्र आप अपने नजदीक जो भी ई मित्र है उस पर ले जाकर आप अपने राशन कार्ड में, जन आधार कार्ड में अपने आधार नंबर है वो लिंक करवा सकते हैं। साथ ही एक बार फिर से आपको बता दें कि आपके राशन कार्ड में आधार लिंक होना जरूरी है, आपके जन आधार कार्ड में सभी के राशन कार्ड संख्या होना जरूरी है, तभी आपको राशन मिलेगा सभी सदस्यों का। और जन आधार कार्ड में जितने भी सदस्य हैं उन सभी सदस्यों के अगर राशन कार्ड नंबर लिंक नहीं है, राशन कार्ड नंबर जुड़े हुए नहीं है, तो उनको राशन मिलना मुश्किल हो सकता है। उम्मीद करते हैं साथियों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगेगी, समझ में आएगी। फिर भी सवाल विचार अगर आपके मन में रह जाते हैं तो आप में निसंकोच कमेंट कीजिए, हमारी तरफ से रिप्लाई आपको जरूर किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों, thanks for watching. आपका दिन शुभ हो, जय हिंद साथियों।